हेलो डियर स्टूडेंट, हमारे कल के लेक्चर में हमने बात की थी रूल्स फॉर इंटीग्रेशन की। ठीक है, हमने देखा कांस्टेंट मल्टीपल रूल क्या होता है, सम और डिफरेंस रूल क्या होता है, साथ में हमने देखा सब्स्टिट्यूशन रूल क्या है। तो मेरे पास में डाउट आया कि यह अल्जेब्रिक सब्स्टिट्यूशन को एक बार दोबारा बताया जाए। तो चलो ज़रा अल्जेब्रिक सब्स्टिट्यूशन की बात करते हैं। देखिए, एक मैं छोटा सा एग्जाम्पल ले लेता हूँ। मान लो मेरे पास में कोई स्टेटमेंट है one plus y square under the root into में टू वाई डी वाई और इसका इंटीग्रेशन करना है। हाँ, मुझे किसी स्टूडेंट ने कहा था किसी अदर एग्जांपल से बताओ, पर बेटा ये एक बहुत अच्छा एग्जांपल है, अगर समझ में आ गया तो ये आपको अलजेब्रिक सब्स्टिट्यूशन में कभी प्रॉब्लम नहीं होगी। अगर ये ना समझ में आए तो प्लीज़ मुझे दोबारा बोल देना, मैं किसी दूसरे एग्जाम्पल से भी एक्सप्लेन कर दूँ। ठीक है, अब देखिए इंटीग्रेशन में हम क्या करते हैं, आपने देखा कि मान लो कोई भी पावर है उसमें एक ऐड कर देते हैं और नई पावर से क्या कर देते हैं, डिवाइड कर देते हैं। अब यहाँ पर देखें, अब यहाँ पर देखो, इधर मैं देखूँ तो मेरे पास में y की पावर है टू, इधर मैं देखूँ तो y की पावर है वन, इसमें y की पावर टू है और कंप्लीट फंक्शन का अंडर रूट है। अब मेरे साथ प्रॉब्लम कि पहले मैं इस वाले को सोल्व करूँ कि इस वाले को सोल्व करूँ, तो ये मेरे साथ प्रॉब्लम अराइज हो गई। तो बेटा इस प्रॉब्लम का एक बहुत ही अच्छा सा सॉल्यूशन, मैं क्या करूँ, इस y को इस इक्वेशन से एलिमिनेट करने की ट्राई क्यों ना कर लूँ। अब मैं इस y को एलिमिनेट कैसे कर सकता हूँ, देखो मैं इस वन प्लस वाई स्क्वायर की जगह पर क्यों ना u रख दूँ। अब जैसे ही मैं इसकी जगह u रखूंगा तो देखिए इक्वेशन क्या बनेगी, u one plus y square की जगह अंडर रूट इंटू में टू वाई और डी वाई। मैंने इस वन प्लस वाई स्क्वायर वाले y को तो एलिमिनेट कर दिया, पर नई प्रॉब्लम शुरू होगी, यहाँ पर भी y और यहाँ पर डी वाई है, मुझे इस डी वाई को भी तो एलिमिनेट करना पड़ेगा, क्योंकि मैं यहाँ पर जब y की जगह u रख चुका हूँ वन प्लस वाई स्क्वायर की जगह, मुझे इस डी वाई की जगह भी तो u की टर्म में कुछ रखना पड़ेगा। अब मुझे चाहिए dy, तो सबसे आसान तरीका क्या था कि क्यों ना मैं इस du को डिफ्रेंशिएट कर दूं ताकि dy आ जाए। अब डिफ्रेंशिएशन क्या कहता है, कांस्टेंट का तो ज़ीरो हो गया, डिफ्रेंशिएशन में जो भी पावर आगे ले आते हैं और एक घटा देते हैं, तो मेरे पास में du की वैल्यू क्या आ जाएगी, टू वाई इंटू में dy। अरे ये तो सोने पे सुहागा हो गया, क्यों? क्योंकि मुझे तो dy की वैल्यू चाहिए थी, पर मुझे क्या मिल गया साथ में टू वाई की वैल्यू भी मिल गई। तो मैं टू वाई डी वाई की जगह क्या पुट कर सकता हूँ, डी यू। चलो पुट कर देते हैं। अब ये आ गया इंटीग्रेशन ऑफ you into में डी यू. ठीक है, अब अंडर रूट है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, अंडर रूट को हम लिख सकते हैं यू की पावर हाफ इंटू में d u, integration power half है, एक ऐड कर देते हैं थ्री बाई टू, नई पावर से डिवाइड कर देते हैं टू बाई थ्री। अब मुझे यू की टर्म में नहीं चाहिए आंसर, क्योंकि यू तो मैंने माना था, मुझे आंसर वापस वाई के टर्म में चाहिए, तो वाई तो मेरा वन प्लस वाई है, तो क्या आ जाएगा टू बाई थ्री इंटू में वन प्लस वाई का स्क्वायर और पावर कितनी आ गई थ्री बाई टू। तो जो मेरा सॉल्यूशन मुझे इनिशियली बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड लग रहा था, बहुत ही प्रॉब्लमेटिक लग रहा था, इस सब्स्टिट्यूशन मेथड ने उसे क्या कर दिया, बड़ा ही आसान कर दिया। मैं कांस्टेंट सी नहीं लगा रहा हूँ, आप लगा लेना अपने आप। ठीक है, तो इस तरह से हम सब्स्टिट्यूशन मेथड करते हैं।
अब चलिए ज़रा आगे देखते हैं। आज हम क्या देखेंगे, ग्राफ्स के बारे में देखेंगे कि ग्राफ्स क्या होते हैं, ठीक है ना। वैसे आपने एक दो ग्राफ पढ़े भी हैं टेंथ क्लास में। अब क्योंकि हम काइनेमेटिक्स स्टार्ट करेंगे बेटा, तो ग्राफ और डिफरेंशिएशन इंटीग्रेशन आपके बहुत अच्छे होने चाहिए, काइनेमेटिक्स आ जाएगी इजीली। अब ग्राफ पढ़ने से पहले थोड़ा सा ट्रिगो का आइडिया दे दूं। देखो आप सबके पास में चार क्वाड्रेंट होते हैं, फर्स्ट, सेकंड, थर्ड और ये फोर्थ। हर क्वाड्रेंट ये 90 डिग्री, ये भी 90 डिग्री, 90 90, तुम्हें पता ही है, तुमने टेंथ क्लास में पढ़े होंगे। अब देखिए जो पहला क्वाड्रेंट है आपका, उसके अंदर अब देखो ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस की एक बार देखें, फर्स्ट क्वाड्रेंट के अंदर की बात करें तो कितने trigonometric function, sine theta, cos theta, tangent theta, cot theta, secant theta, cosecant theta. कितने ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन हो गए, थ्री थ्री सिक्स। तो जो फर्स्ट क्वाड्रेंट है उसके अंदर ये सारे के सारे ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन क्या होते हैं, पॉजिटिव। तो पहले क्वाड्रेंट में जितने भी ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस हैं ऑल are positive. अब जो दूसरा क्वाड्रेंट है, दूसरे क्वाड्रेंट में साइन थीटा क्या होता है, पॉजिटिव। साइन थीटा का रेसिप्रोकल क्या हो गया, कोसिकेंट थीटा, तो ये भी क्या हो जाएगा, पॉजिटिव। बाकी जितने भी बच गए वो सारे क्या होंगे, नेगेटिव। ठीक है, तीसरे क्वाड्रेंट में टेंजेंट थीटा और कोट थीटा क्या होते हैं, पॉजिटिव। बाकी जितने भी बच गए उन सब की वैल्यू क्या होगी, नेगेटिव। लास्ट क्वाड्रेंट में इसी तरह से कोस थीटा और सिकेंट थीटा क्या होते हैं, पॉजिटिव, और बाकी जितने भी बच गए उन सब की वैल्यूज क्या हो जाएंगी, नेगेटिव। दूसरी जरूरी बात, आप जब कभी भी एंगल मेजर करते हो तो एंगल हमेशा आपका काउंटर क्लॉकवाइज डायरेक्शन में मेजर होता है, ऐसे ये थीटा उल्टा चलेंगे हम एक्स एक्सिस के साथ, ठीक है ना। अब इसको हम याद कैसे रखते हैं, देखो इसको हम याद रखते हैं, पहले का ए उठा लो, ए से बन गया एड, ठीक है ना। अब दूसरे का क्या उठा लो, साइन है तो एस उठा लो, एस उठा लिया, बाकी एज it is लिख देता हूँ मैं, एस से क्या बन जाएगा मेरा शुगर। तीसरे का मैं क्या उठा लेता हूँ, टी उठा लेता हूँ, टी उठा लिया मैंने, और क्या बन गया मेरे पास में, टू। कोस का मैं क्या उठा लेता हूँ, सी उठा लेता हूँ, सी उठा लिया मैंने, और साथ में क्या बना दिया मैंने, कॉफ़ी। ठीक है, तो यहाँ से देखिए आप, यहाँ से आप क्या देखेंगे कि एड शुगर टू कॉफ़ी मेरा एक सेंटेंस बन गया। इसमें पहले पहले वर्ड उठा लेते हैं, A, A for all, S, S for sine, T, T for tangent, C, C for cosecant. तो पहले क्वाड्रेंट में सारे पॉजिटिव, दूसरे में साइन पॉजिटिव, तीसरे में टेंजेंट पॉजिटिव और फोर्थ में कॉसिकेंट पॉजिटिव। ठीक है, काउंटर क्लॉकवाइज एंगल मेजर करेंगे बेटा, ध्यान रखना है। अब चलिए ग्राफ्स देखते हैं।
जो सबसे पहला ग्राफ मेरा आता है वो आता है स्ट्रेट लाइन। अब स्ट्रेट लाइन ग्राफ की इक्वेशन क्या होता है मैथमेटिकली? स्ट्रेट लाइन ग्राफ की मैथमेटिकल इक्वेशन होती है y बराबर है एम एक्स प्लस सी। ठीक है, यहाँ पर देखिए y क्या है, y आपके पास में क्या है, coordinate on y axis, y axis का जो कोऑर्डिनेट है वो है। x coordinate किसका है, x axis का। c, c क्या होती है, c होती है इंटरसेप्ट ऑन वाई एक्सिस। कब intercept? When value of x is zero. M, m क्या होता है आपका स्लोप, इसको हम टेंजेंट थीटा भी बोलते हैं बेटा, ठीक है ना। अब फॉर एग्जांपल मान लीजिए मैं आपके लिए ग्राफ बना देता हूँ, यहाँ मैंने बना दिया ये ग्राफ, यह मान लो एक्स एक्सिस, यह मान लो वाई एक्सिस, और ये मान लीजिए एक स्ट्रेट लाइन बना दी ऐसे। और मैंने आपको कह दिया कि बेटा इस ग्राफ की इक्वेशन लिखो, तो आप इक्वेशन कहाँ से लिखेंगे? आप तो इक्वेशन यहीं से लिखेंगे, y बराबर एम एक्स प्लस सी से। अब देखिए c था, जब x zero है तो y पे इंटरसेप्ट कहाँ करा है? देखो जब x zero है तो y भी क्या है, ज़ीरो, तो c क्या हो जाएगा, ज़ीरो। तो इक्वेशन क्या बनी, y बराबर है एम एक्स। ठीक है, यहाँ से आप अगर मेरा m यानी कि टेंजेंट थीटा, देखो यहाँ पर एंगल थीटा है तो इस पॉइंट पर भी थीटा ही रहेगा, इस पॉइंट पर भी एंगल क्या रहेगा, थीटा ही। थीटा मेरा कांस्टेंट है यानी कि स्लोप कांस्टेंट होगा, तो मैं क्या कह सकता हूँ, y is directly proportional to x। तो एक इक्वेशन तो ये और एक इक्वेशन ये, दोनों ही किसकी इक्वेशन है, ये स्ट्रेट लाइन की। ठीक है, एक और एग्जांपल ले लेते हैं बेटा। मान लो मैं आपको कह दूं कि मेरे पास में ये रहा कोई सेक्शन, यहाँ से इंटरसेप्ट हो गया, ये कोई पॉइंट है, let us suppose मेरा, इसकी वैल्यू मैंने आपको कह दी कुछ भी, मान लो ए मान ली मैंने, इधर मान लो एक्स ही है और इधर मान लो वाई। मैंने कहा इसकी इक्वेशन लिखो, आप क्या कहेंगे कि सर इक्वेशन तो थी y बराबर एम एक्स प्लस सी। अब देखो y पे तो y ही है, एक्स एक्सिस पर एक्स ही है, स्लोप मान लो m है प्लस में। अब इंटरसेप्ट कहाँ हो रहा है, ए पे, कब, जब x की वैल्यू कितनी है यहाँ पर ज़ीरो, तो यहाँ क्या आ जाएगा ए, बन गई इक्वेशन। ठीक है, अब एग्जामिनर इसको थोड़ा सा रिप्लॉट कर लेते हैं, क्या कर सकता है एग्जामिनर। एग्जामिनर कह देता है कि इधर मेरे पास में टाइम है भाई, इधर मेरे पास में डिस्टेंस है भाई, अब इक्वेशन लिखो, क्या कहेंगे आप, आप कह देंगे कि वाई एक्सिस पे क्या है टाइम यानी कि एस, तो एस बराबर है, स्लोप एक बार मान लो एम ही है, एक्स एक्सिस पे क्या है टाइम, तो कह देंगे टी प्लस में, इंटरसेप्ट क्या आ गई मेरे पास में ए बी सी कुछ भी दे दें, बन गई इक्वेशन।
ठीक है ना। अब देखो नेक्स्ट क्या कह सकता है एग्जामिनर कि मेरे पास में एक इक्वेशन बनानी है इस तरह से, ठीक है, और मान लीजिए मेरा जो ग्राफ है वो कुछ ऐसे जा रहा है, let us suppose ये ऐसे गई इक्वेशन, ठीक है ना, यहाँ से मान लो ये कोई वैल्यू है बी, इधर वाई ही मान लो, इधर एक्स ही मान लो, तो इक्वेशन क्या बनेगी? आप कहेंगे सर वाई बराबर है एम एक्स प्लस सी होता है, तो वाई बराबर है एम एक्स सी, इंटरसेप्ट कब, जब एक्स जीरो है, कहाँ पर इंटरसेप्ट कर रहा है, बी पर, किस डायरेक्शन में, नेगेटिव डायरेक्शन में, तो वाई बराबर है एम एक्स माइनस में क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। बन गई इक्वेशन सिंपल, ठीक है। अब एग्जामिनर इसी को कैसे कर सकता है प्लॉट, कह सकता है कि इस बार मेरे पास में जो इंटरसेप्ट है, जो ग्राफ है वो ऐसे है, इधर मान लो कोई ए पर है, ये मान लो इस ग्राफ के लिए इक्वेशन बनाओ, आप कहेंगे y बराबर एम एक्स प्लस सी, तो y बराबर है। अब यहाँ पर देखो एंगल, ये एंगल देखो थीटा, ये ग्रेटर देन 90 डिग्री है, यानी कि आप सेकंड क्वाड्रेंट में चले गए। अब इधर देखें हम इसमें यहाँ पे तो सेकंड क्वाड्रेंट में तो साइन और कोस पॉजिटिव, बाकी सारे क्या होते हैं, नेगेटिव होते हैं, तो ये इसका मतलब है मेरा स्लोप क्या होगा, नेगेटिव, स्लोप तो टेंजेंट थीटा होता है, तो मैं माइनस साइन लगा देता हूँ एक्स। अब ये स्लोप यहाँ पर इंटरसेप्ट भी क्या है, नेगेटिव, तो माइनस ए बन गई मेरी इक्वेशन इसके लिए, ऊपर वाले किसके लिए, इसके लिए, ठीक है ना। तो इस तरह से हम स्ट्रेट लाइन की इक्वेशंस को बनाते हैं। एग्जामिनर वाई एक्सिस पे कुछ भी दे सकता है, एक्स एक्सिस पर भी कुछ भी दे सकता है, ठीक है, ठीक है भाई।